नमस्कार दोस्तों, cg pakwan में आप सभी का स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ gajar ki mithai की रेसिपी और इसे बनाना बहुत ही आसान है। गाजर के तो आप लोग बहुत सारे रेसिपी बनाए होंगे, खाए होंगे। तो आज की रेसिपी बिल्कुल नई है और इसे बनाने में कोई भी कठिनाई नहीं आएगी। आराम से हर कोई इसे बना सकता है, खा सकता है अपने घर में और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो चलिए फ्रेंड्स, बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने लिया है दो गाजर लिए हैं, इसको कट कर लिए हैं। आप चाहे तो कद्दूकस करके ले सकते हैं। तो इसे मैंने मिक्सी के जार में डाल दिया है और इसी के साथ मैं थोड़ा सा शक्कर डाल रही हूँ और इलायची भी इसी के साथ पीस लेती हूँ। तो देखिए हमने पीस लिए हैं गाजर को अच्छे से और यहाँ मोटा मोटा जो टुकड़ा रह गया है ना उसको अलग से निकाल देते इस तरह से छांट के। और ये छो बड़ा वाला जार ना तो इस कारण अच्छे से नहीं पिसाया है। तो यहाँ पर हमने लिया है बिल्कुल छोटा सा कटोरी है, इसमें चावल का आटा है, इसको मिक्स कर देते हैं इसमें अच्छे से और इस तरह से मिक्स करके आटे को सान लेंगे। यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसे सान रही हूँ अच्छे से। जिस तरह रोटी के लिए आटा लगाते हैं ना उसी तरीके से आटा लगा लेना है। अगर आप दूध है तो दूध में भी सान सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे आटे अच्छे से सन गए हैं। तो चलिए फिर इसका बनाते हैं फरे। तो यहाँ पर हमने छोटा सा लोई लिया है, हाथ में तेल लगा ले या फिर घी लगा ले। तो देखिए इस तरीके से छोटा बड़ा जिस जिस भी आकार के बनाना चाहते हैं उस हिसाब से आप फरे बना ले इस तरीके से। तो इस तरीके से सारे फरे बना लेंगे। देखिए हमारे फरे बनके तैयार हो गए हैं। तो यहाँ पर गैस पे चढ़ा दिए हैं कढ़ाई। इसी के साथ हम डाल रहे हैं इसमें एक गिलास दूध और यहाँ पर डाल देते हैं आधा गिलास करीब पानी और इसको अच्छे से उबालने देते हैं। तो देखिए दूध हमारी अच्छे से उबल गई है। इसी के साथ मैं इसमें शक्कर डाल देती हूँ मीठा मीठा के लिए और आप जितना मीठा पसंद करते हैं उस हिसाब से आप इसमें शक्कर मिला लें। और देखिए दूध अच्छे से उबल गई है। तो चलिए फिर इस फरे जो बना के रखे ना उसको इसमें डाल देते हैं। सारे फरे को इसमें डाल के पका लेंगे। तो देखिए फरे हमने इसमें डाल दिए हैं और पकना शुरू हो गई है। इसे देखिए चम्मच के उल्टे साइड से मैं इसे हल्का हल्का इसको चम्मच चला रही हूँ जिससे नीचे के तले में फरे ना बैठे। तो देखिए इसे अच्छे हल्का सा चला लिया है और देखिए हमारे हमारे अच्छे से पकना शुरू हो गई है। और इसे पकने में ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है, फटाक से बन जाती है। तो चलिए मैं एक फरे निकाल के दिखा रही हूँ आप लोगों की अच्छे से पका है कि नहीं पका है। तो देखिए मैं चम्मच में से तोड़ रही हूँ। देखिए फरे अच्छे से पक गए हैं और इतने अच्छे से सॉफ्ट बने हैं, देख पा रहे होंगे आप लोग, देखिए देख सकते हैं।
तो थोड़ा सा इसको और पका लेंगे गाढ़ा होने तक। और यहाँ पर आप अगर मनपसंद ड्राई फ्रूट्स वगैरह डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए फरे हमारी बनके तैयार हो गई है। गैस को हमने बंद कर दिया है और यहाँ पर हमने इस बाउल में निकाल रहे हैं फरे। और यहाँ पर मेरे पास थोड़े से पिस्ते हैं, उसको मैं इस ऊपर से इस तरीके से डाल रही हूँ। अगर ड्राई फ्रूट्स वगैरह और भी डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैं गाजर के फरे बनाई हूँ, इसलिए मैं छोटा सा गाजर कट करके रखी थी, इसको बाउल के साइड में लगा दी हूँ। और देख पा रहे होंगे कितने अच्छे से टेस्टी हमारी गाजर की फरे बन के तैयार हो गई है। इसे खाने में बहुत ही टेस्टी फ्रेंड, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और वीडियो आप लोगों को थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना और चैनल में आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।